तो आइए दोस्तों, मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि Redmi Note 8 Pro और Redmi Note 8 में जो अपडेट आई है 12.0.2.0, जो साढ़े चार सौ एम बी की अपडेट है, चार सौ एम बी प्लस अपडेट है, उस अपडेट को मैं आज करके दिखाने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि इस अपडेट में किस किस फीचर को ऐड किया गया है आपके फ़ोन में। ये stable update है, पूरे इंडिया को ये अपडेट मिली है, इंडिया में हर फ़ोन को दी जा रही है और आप भी जाके अपने फ़ोन में चेक कर सकते हैं कि आपको अपडेट मिली या ना मिली। तो चलिए मैं लेके चलता हूँ आपको सेटिंग में। सेटिंग में जैसे गई तो यहाँ देखिए सिस्टम ऐप अपडेट दिखा रहा है और अवार्ड फ़ोन के आगे एक अपडेट का ऑप्शन दिखा रहा है, मतलब इस फ़ोन को भी अपडेट मिला है और इस फ़ोन में जो ऐप है उसको भी अपडेट मिलती रहती है। तो मैं फ़ोन पे गया, अबाउट फ़ोन पे, और आपको देख सकते हैं ये कुछ इस तरह का लुक हो गया है, क्योंकि 11 पॉइंट की जो अपडेट थी वो कुछ अलग लुक था और 12 जब से आया 12.0.1 तो उसका लुक चेंज कर दिया गया है। तो अब नई अपडेट जो दिखा रहा है, अपडेट के आगे एक लाल कलर का बिंदी दिखा रहा है, वो अपडेट करने को बता रहा है कि आपको New update मिल चुकी है। और मेरा डिवाइस दे सकते हैं, आज छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी वाला मेरा फ़ोन है और वर्जन देख सकते हैं, ये जुलाई की अपडेट अगस्त में अपने को मिली थी, उसके ऊपर मैं वीडियो बनाया था। जैसे ही अवार्ड पे क्लिक मारा तो यहाँ ऑप्शन दिया M I U I V twelve point zero point two point zero Q G G और भी कुछ है तो वो आगे समझ लीजिए। उसके बाद स्टेबल दिखा रहा है चार सौ दो एम बी की अपडेट है और मुझे पल बोल रहा है कि डाउनलोड नाउ। तो पहले मैं इसको व्हाट्स नाउ पे जाके चेक कर लेता हूँ कि इस अपडेट में आ, ये जो अपडेट है चार सौ एम बी की, इसमें क्या-क्या नया दिया गया है। तो यहाँ देखिए कुछ बताया जा रहा है और मेरे को लगता है अपडेट के बाद इसकी और भी जो जानकारी होगी वो दी जाएगी, क्योंकि अपडेट एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच लिखा है सितंबर 2020 इंक्लूड बाय सिक्योरिटी। तो हो सकता है डाउनलोड के बाद इसके बारे में और डिटेल्स बताया जाए। तो मैं डाउनलोड करने के बाद, यूज करने के बाद आपको ये वीडियो में चलते चलते इसके सारे फीचर के बारे में बताऊंगा। तो मैं डाउनलोड पे लगाता हूँ। डाउनलोड पे जैसे लगाया तो मुझे फिर से ऑप्शन पूछ रहा है कि आप वाईफाई में डाउनलोड करना चाहते हैं या अभी करना चाहते हैं। मैं अभी वाईफाई में नहीं हूँ, मोबाइल नेटवर्क में हूँ, तो मैं अभी करना चाहता हूँ और मैं लाइव वीडियो बना रहा हूँ आपको दिखाने के लिए। और आपको एक बात याद रखना होगा, मैं हर वीडियो में बता देता हूँ आपको कि आप जब डाउनलोड पे लगाएं तो आपकी बैटरी जो है फिफ्टी परसेंट से चार्ज हो, ज़्यादा चार्ज होनी चाहिए आपके फ़ोन की बैटरी। और आपका जो नेट कनेक्शन है, या आप वाईफाई में कर रहे हैं या नेट में कर रहे हैं, तो आपका कनेक्शन अच्छा होना चाहिए, बीच में वो साथ नहीं छोड़ना चाहिए। तो चलिए मैं थोड़ा इसको स्किप करके दिखाता हूँ क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा। तो यहाँ देखिए पूरा हो चुका है, एट्टी नाइन, नाइन्टी नाइन हो गया। और अब मुझे बोल रहा है कि इसको रिबूट करने को वाले, तो जैसे ही मैं रिबूट पे क्लिक मारा, यहाँ देखिए एक्सेस ले रहा है। अब मुझे रिबूट नाउ का ऑप्शन आ गया कि आपका अपडेट जो वो डाउनलोड हो चुका है, लेकिन आप अपने फ़ोन में इसको स्टेबल करना चाहते हैं तो हाँ मैं रिबूट पे क्लिक मारता हूँ। अगर मैं स्टेबल नहीं करना चाहता हूँ तो बैक बटन जब आके बाहर भी निकल सकता हूँ, लेकिन मुझे अभी स्टेबल करना है। यहाँ देखिए Redmi Note 8 Pro है, मैं बैक साइड से दिखा दे रहा हूँ। और देखिए कितना टाइम लगता है। यहाँ देखिए एंड्रॉयड का जो है वर्जन दिखा रहा है।
रेडमी लिख के आ गया फ़ोन में। और मैं जैसे ये कंप्लीट हो जाता है तो मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस, इसमें क्या-क्या फीचर ऐड किया गया है इस अपडेट के ज़रिए और कैसा लगता है। और यहाँ देख सकते हैं ये रिबूट होना चालू हो गया है, तो इसमें भी टाइम लगता है, दो मिनट के आसपास लगेगा। तो मैं उसके फिर भी मैं आपके सामने ये करके दिखा रहा हूँ, थोड़ा स्किप करके, और, और भी जो जानकारी होगी वो भी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आप Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8 use करते हैं तो आप अपना फ़ोन जाके चेक कर सकते हैं कि आपको अपडेट मिला कि नहीं मिला। सबको अपडेट मिल रही है क्योंकि ये stable update है। अब जाके ये मैं थोड़ा स्किप कर देता हूँ। जैसे ही इसको स्किप किया तो यहाँ देखिए फिर से रेडमी का ऑप्शन आ गया। और अब देखते हैं कि इसमें MIUI version जो है, जैसे स्विच ऑफ को अगर आप ऑन करते हैं तो जिस तरीके से लिख के आता है वो कितने देर में स्टेबल होता है। तो यहाँ देख सकते हैं और थोड़ा टाइम लग रहा है, तो मैं आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग के ज़रिए आपको आगे का प्रोसीजर दिखा देता हूँ कि मेरे फ़ोन में कैसे ये स्टेबल हुआ। और मैं इसको भी चलने देता हूँ क्योंकि वीडियो लंबी ना हो इसलिए दो स्क्रीन करके मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ देखिए मैं फिर से अपने सेटिंग में गया। सेटिंग में जाने के बाद आगे देखिए अबाउट फ़ोन के आगे लिखा हुआ 12.0.2, मतलब ये अपडेट हो चुका है। उसके बाद मैंने उस पर क्लिक मारा, फिर आगे देखिए 12.0.2 जो स्टेबल हो चुका है। अब मुझे कोई अपडेट नहीं मिली है क्योंकि ये New update है जो अभी सबको मिल रही है। तो इस अपडेट के ज़रिए आपके फ़ोन का जो सिस्टम है, आपको फ़ोन का सिस्टम बोले तो आप यूजर्स जो ऐसे आप यूज करते हैं उसको बहुत हद तक चेंज किया गया है। और इसकी अलग से एक वीडियो मैं लेके आने वाला हूं क्योंकि ये वीडियो लंबी हो जाएगी। तो thank you इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड लोग के साथ शेयर कर दीजिए।